Hello friends, TECHY SIRJI YouTube channel पे आपका स्वागत है। दोस्तों, CBSE ने अपने जो सारे पेपर हैं वो कैंसिल कर दिए हैं जो 1 जुलाई से और 15 जुलाई तक होने थे। तो काफ़ी उसमें चेंजेस किए हैं, लेकिन बच्चों के काफ़ी क्वेश्चंस थे। तो CBSE के ऊपर काफ़ी प्रेशर था कि वो कोई ऐसे FAQs दे और ऐसे क्वेश्चंस दे जिससे कि बच्चों के सारे क्वेश्चंस दूर हो जाए। तो ऑफिशियल ये क्वेश्चंस आपके आए हैं, FAQs आए हैं और बहुत सारे क्वेश्चंस जो दिए गए थे उनको इसमें शामिल किया गया। अतः आज 30/6/2020 को ये FAQs हैं। अभी भी आपके इसके बाद में भी कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, मैं एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से आपसे डिस्कस करूंगा। तो दोस्तों, पहला जो क्वेश्चन है कि क्या 1 जुलाई से 15 जुलाई वाले जो पेपर है वो कैंसिल कर दिए गए हैं? तो आंसर में है जी हाँ, एज पर नोटिफिकेशन जो 25/6 का था उसके द्वारा ये कैंसिल कर दिए गए हैं। नंबर 2 क्वेश्चन है, how will be the mark calculated for the subject for whom examination has been cancelled? किस प्रकार से मार्क्स कैलकुलेट किए जाएंगे? तो उन्होंने आंसर में दिया कि 10वीं और 12वीं के जो असेसमेंट स्कीम के अकॉर्डिंग जो कि CBSE ने बताई गई है कंपिटेंट कमेटी ने, उसके अकॉर्डिंग ये सारे के सारे पास किए जाएंगे। मैंने पूरा का पूरा वीडियो बनाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा वीडियो, जिसमें जो असेसमेंट स्कीम के बारे में पूरे विस्तार से विद एग्जाम्पल आपको समझाया है, तो आप उसको देख सकते हैं। तीसरा है कि जो ये एग्जामिनेशन हुए हैं तो उसका RESULT कब तक आ जाएगा? तो एज पर 25/6/2020 के जो RESULT है वो 15 जुलाई तक दे दिया जाएगा 10वीं और 12वीं का। तो बहुत सारे जो बच्चों के क्वेश्चंस थे वो शायद यहाँ पे पूरे हो जाएंगे उनके आंसर। फोर्थ है कि ऑप्शनल एग्जाम का जो है उसका क्या पर्पज है? तो इसका आंसर है कि जो बहुत सारे बच्चे अपना जो मार्क्स जो CBSE की मार्किंग स्कीम के द्वारा, असेसमेंट स्कीम के द्वारा दिए जाएंगे, तो उसके आधार पे वे सेटिस्फाई नहीं है, तो वे अपनी जो परफॉर्मेंस है वो इम्प्रूव करना चाहते हैं। तो ऐसे बच्चों के लिए ही ये जो ऑप्शनल एग्जामिनेशन है वो कंडक्ट कराए जाएंगे। अब पांचवा क्वेश्चन है कि कब ये एग्जामिनेशन कंडक्ट किए जाएंगे। बहुत सारे बच्चे इसके आंसर को जानना चाह रहे थे, तो इन्होंने बताया कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसके लिए बताएगी कि कब इनको कंडक्ट किया जाए। जैसे ही स्थिति अच्छी हो जाएगी, कोविड नाइन्टीन के जो केसेस हैं वो कम हो जाएंगे, तो ये एग्ज़ाम ले लिए जाएंगे। अब सिक्स्थ क्वेश्चन है कि अगर जो एक कैंडिडेट है वो ऑप्शनल एग्जामिनेशन में कम नंबर लेके आता है, मतलब उसने जो पेपर दिया है तो उसके पास उसके नंबर कम आते हैं, मान लीजिए उसके 50 नंबर पहले थे और ऑप्शनल जब उसने एग्जाम दिया उसके 40 मार्क्स रह गए, तो कौन से मार्क्स उसके माने जाएंगे? तो इसका सभी बच्चे ध्यान से समझ लीजिए जो दोबारा से ऑप्शनल पेपर देने की सोच रहे हैं कि जो फाइनल एग्जाम दिया जाएगा, जो ऑप्शनल पेपर दिया जाएगा, उसी के मार्क्स फाइनल माने जाएंगे। इसलिए आपने सभी ने सोच समझ के इसके जो है ऑप्शनल एग्जाम को आपने भरना है। जब आपके अंदर श्योरिटी हो, पूरा कॉन्फिडेंस हो, तभी आपने इसको चूज करना है। तो will a candidate be able to appear for the optional examination in all subject? क्या सारे सब्जेक्ट में ऑप्शनल दे सकते हैं? तो इसका आंसर आप ध्यान से समझ लिए, जिनके बच्चों के जो एग्जाम नहीं हुए, जो कंडक्ट नहीं हो पाए, उन्हीं के एग्जाम्स को वो दोबारा से दे सकता है। और जो 1 जुलाई से 15 जुलाई तक होने थे उन्हीं एग्जाम्स को ही वो दोबारा से दे सकते हैं, ऑप्शनल के रूप में दूसरे एग्जाम्स को नहीं देते। तो दोस्तों TECHY SIRJI YouTube चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें और अपने कमेंट्स जरूर दें कि आपके क्या क्वेश्चंस हैं, आप क्या इस स्कीम से सहमत हो, क्या पेपर कैंसिल करना सही सॉल्यूशन था, क्या इससे जो होनहार बच्चे थे उनके मार्क्स कम नहीं हो जाएंगे, क्या CBSE को कोई मॉडरेशन पॉलिसी नहीं लानी चाहिए जिससे बच्चों के मार्क्स अच्छे आ जाएं। अब आठवां क्वेश्चन है कि ऑप्शनल एग्जाम कब होंगे। तो अभी will CBSE be conduct optional examination in those subject also where examination are already over. Sorry, ये पूछा गया है कि क्या जो क्वेश्चन जो एग्जाम हो चुके थे पहले, क्या उनके भी ऑप्शनल एग्जाम होंगे? तो नहीं, इसका आंसर नहीं है। दोबारा से ऑप्शनल एग्जामिनेशन का नहीं हो गए, जो पहले दे चुके हैं वो होते ही रहेंगे। तो नौवां क्वेश्चन है कि क्या ऑप्शनल एग्जाम के लिए 10वीं के कक्षों जो छात्र हैं उनको भी अपॉर्चुनिटी दी जाएगी? तो इसका आंसर क्लियर कट है, 10वीं के छात्रों को कोई अपॉर्चुनिटी ऐसी नहीं दी जाएगी। दसवां क्वेश्चन है कि अगर एक जो कैंडिडेट है वो if a candidate of class 12th misses the opportunity to appear in optional examination, when she will be given another opportunity to improve? अगर वो एक बार अपॉर्चुनिटी खो देता है किसी भी कारण से, क्या उसको दोबारा से अपॉर्चुनिटी मिलेगी? तो आप देखिए कि पहले भी ऐसी सिचुएशन होती है कि एक बार अगर जो बच्चों के मार्क्स कम आ जाते हैं तो वो दोबारा से इम्प्रूवमेंट के अपने एग्जाम भरते हैं। तो यहाँ पे भी वही रूल फॉलो होगा, फॉलो होगा। दोबारा से बच्चे नेक्स्ट टाइम पे अपना एग्जाम दे सकते हैं और अपने नंबर को बढ़ा सकते हैं। तो 11वां क्वेश्चन है कि अगर कोई 12वीं क्लास का जो स्टूडेंट है वो अपीयर नहीं हो पाता किसी भी कारण से, तो उसके मार्क्स कौन से लगेंगे? तो इसमें आंसर यही है कि अगर वो कैंडिडेट वहाँ पे एब्सेंट होता है तो ऑप्शनल एग्जामिनेशन में एब्सेंट होता है तो उसके जो मार्क्स पहले से ही हैं जो उनको ही फाइनल माना जाएगा और उसको ही फाइनल उसके नंबर चले जाएंगे। तो बारहवां है कि जो RESULT डिक्लेयर किया गया है तो how will be result be declared if candidate had appeared in all the subject taken. अगर बच्चे ने सारे एग्जाम्स दे रखे तो उसका RESULT कैसे बनेगा? तो आंसर सीधा सीधा है, 10वीं 12वीं के ऐसे बच्चे जिनके एग्जामिनेशन पूरे कंप्लीट हो चुके थे तो उनका जो RESULT है वो उन्हीं के आधार पर बनेगा, उनके लिए नए रूल फॉलो नहीं होंगे। तो अब ये सिचुएशन जो कि मैंने असेसमेंट में भी आपसे डिस्कस की थी कि अगर जो एक कैंडिडेट है वो 5 सब्जेक्ट तो दे चुका है लेकिन उसके टोटल जो सब्जेक्ट थे वो 6 सब्जेक्ट थे, तो उसको कैसे छठे सब्जेक्ट में उसके मार्क्स दिए जाएंगे? तो इसका आंसर सीधा सा है, कई बार मैं बता चुका हूं कि उसके जो एग्जामिनेशन के जो बेस्ट 3 परफॉर्मिंग सब्जेक्ट्स हैं, मतलब 3 ऐसे सब्जेक्ट जिसमें कि सबसे ज़्यादा मार्क्स उसके आए हुए हैं, उनके एवरेज मार्क्स वहाँ पे लगा दिए जाएंगे। तो 14वां जो क्वेश्चन है उसमें है कि अगर एक जो कैंडिडेट है वो 6 सब्जेक्ट्स में से 4 सब्जेक्ट उसने दिए हैं तो उसके 2 सब्जेक्ट रह गए, तो उन 2 सब्जेक्ट्स के जो मार्क्स कैसे लगाए जाएंगे? तो यहाँ पे भी वही रूल फॉलो होता है कि अगर उसके पांच सब्जेक्ट, 4 सब्जेक्ट्स बचे हुए हैं तो 4 में से 3 सब्जेक्ट्स के जो बेस्ट ऑफ 3 है उसके परफॉर्मिंग सब्जेक्ट्स के, उन तीनों के जो बेस्ट एवरेज है वो वहाँ पे 2 बचे हुए एग्जाम्स के लिए कंसीडर किया जाएगा। 15वां क्वेश्चन है, अगर एक जो कैंडिडेट है 3 सब्जेक्ट उसने दिए हैं आउट ऑफ 5 में से, how will be the mark awarded for fourth and fifth subject. 5 में से 3 सब्जेक्ट के उसने दिए हुए हैं एग्जाम, तो उसके क्या होगा, उसके भी बेस्ट जो हमारे 2 सब्जेक्ट हैं उसके, तो जो परफॉर्मिंग 2 सब्जेक्ट हैं वहाँ से उसके मार्क्स लिए जाएंगे जो कि कंडक्ट नहीं हुए हैं उन पे वो लगा दिए जाएंगे। तो 16वां जो क्वेश्चन है, अगर एक कैंडिडेट अपीयर होता है एक या 2 सब्जेक्ट पे, 5 सब्जेक्ट्स में से अगर वो केवल एक या 2 सब्जेक्ट्स में ही अपीयर हुआ है तो उसके जो बचे हुए एग्जाम्स के जो RESULT है वो कैसे बनाया जाएगा? तो इसका सा भी आप समझ लीजिए कि जो RESULT है वो डिक्लेयर किया जाएगा उसके जो इंटरनल असेसमेंट के आधार पर, उसके जो प्रैक्टिकल असेसमेंट के आधार पर, उसने जो प्रोजेक्ट दिए गए हैं उनके आधार पर, तो इन सभी के आधार पर उसके जो एग्ज़ाम बनाया जाएगा उसका RESULT बनाया जाएगा। तो उसके जो एक दो पेपर दिए उसके आधार पर उसके एवरेज देख कर नहीं, जो इंटरनल असेसमेंट है उसके आधार पर उसको माना जाएगा।
अब ये भी क्वेश्चन काफ़ी बच्चे उठा रहे हैं कि अगर कोई बच्चा ये सोचता है कि कंप्यूटर साइंस में या इंफॉर्मेशन प्रैक्टिस में उसके बटे के बटे आने थे, सौ के सौ आने थे, लेकिन जब उसके एवरेज मार्क्स दिए जाएंगे तीन परफॉर्मिंग सब्जेक्ट्स में, तो वहाँ पे तो उसका इनजस्टिस हो गया, मतलब उसके कम मार्क्स आए। तो यहाँ पर आप क्या इसमें बताना चाहेंगे? तो CBSE ने क्लियर कह दिया है कि हमारा जो देश है वो इस समय पे कोरोना की भयंकर स्थिति से जूझ रहा है और ऐसी सिचुएशन में जो एग्जामिनेशन वो कंडक्ट नहीं हो सकते। तो अगर बच्चे जो है आगे अब्रोड में भी जाना है, उनको हायर एजुकेशन में भी जाना है, तो ऐसे बच्चे अगर सेटिस्फाई नहीं है तो वो दोबारा से अपना इम्प्रूवमेंट करके और ऑप्शनल पेपर दे के अपने परफॉर्मेंस को इंक्रीज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थे सत्रह क्वेश्चन जो कि CBSE ने FAQs के माध्यम से बताए हैं और इसी तरह से मैं आपको बताता रहूँगा कोई भी CBSE की जो भी इंफॉर्मेशन है RESULT से संबंधित या दूसरी क्वेश्चन से संबंधित। तो आप TECHY SIRJI YouTube चैनल पे बने रहें, इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। अगर कोई भी आपकी प्रॉब्लम है वो हमसे ज़रूर शेयर करें, कमेंट बॉक्स में लिखें और हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना ना भूलें ताकि आपको ऐसी ही वीडियो मिलती रहे। तो आशा आप स्वस्थ होंगे, घर पे तंदुरुस्त होंगे और टेंशन से दूर होंगे। तो आपसे फिर मुलाकात होगी। Thank you.